जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल Jacpur पे। तो एक बहुत बड़ी योजना चल रही है और आप लोगों को आप इससे जो है बेखबर होकर के बैठे हुए हैं। एक बहुत बड़ी योजना है जिसका लास्ट डेट 25 अक्टूबर है, जो काफ़ी नज़दीक आ चुका है। अगर आप स्टूडेंट हो या फिर आपके घर में कोई भी ऐसे हैं, चाहे भाई हो सकता है, बहन हो सकता है, कोई भी हो सकता है, ठीक है, तो आप लोगों को इसके फॉर्म भरना चाहिए। इस फॉर्म को आप लोग भरोगे तो आप लोगों की जॉब पक्की होगी, ठीक है। क्या है पूरा ये अपडेट हम आपको आज के इस वीडियो में बताने वाले हैं। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये हमारा एजुकेशन चैनल है जहाँ पे आपको क्लास एट से क्लास ट्वेल्व तक की स्टडी बिल्कुल मुफ्त कराई जाती है। तो चलिए बताते हैं इस योजना के बारे में। देखिए, इस योजना का नाम है pm internship yojana, ठीक है। वित्त निर्मला वित्त मंत्री जो है निर्मला सीतारमन केंद्रीय बजट 2024 में की थी इस योजना की घोषणा। pm internship yojana में अब तक सवा लाख रजिस्ट्रेशन हो चुका है। कितना हो गया है? सवा लाख। फिर आप क्यों पीछे हो? आप भी अपना रजिस्ट्रेशन कराओ, लेकिन इसके लिए कुछ नियम और शर्तें हैं, इसको हम लोग जान लेते हैं। देखिए, इसके बारे में पूरा जानिएगा, ठीक है। तो छोटा सा वीडियो है, हर एक नॉलेज अगर आपका कोई भी जिसका भी योजना जिस पे भी सेट कर जाएगा वो इस फॉर्म को भरेगा, ठीक है ना। यहाँ पे ध्यान देखिए, internship योजना के तहत कंपनियों ने अब तक सवा लाख internship अवसरों की पेशकश की है। सूत्रों ने शनिवार को यह जानकारी दी। योजना के लिए बनाई गई वेबसाइट पर 12 अक्टूबर को शाम 5 बजे से रजिस्ट्रेशन शुरू हो गया था। तो 12 अक्टूबर से ही इसमें रजिस्ट्रेशन शुरू हो गया। अब तक 250 शीर्ष कंपनियां इस योजना के तहत रजिस्टर्ड हो चुकी है और इस योजना में 250 कंपनियाँ, बड़ी बड़ी कंपनियाँ इसमें रजिस्टर्ड हुई है काम देने के लिए बच्चों को, ठीक है, रजिस्टर्ड हो चुकी है। गौरतलब है कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने केंद्रीय बजट 2024 में इस योजना की घोषणा कर दी थी। योजना का पायलट प्रोजेक्ट के तहत अगले पाँच सालों में देश का शीर्ष 500 कंपनियां एक करोड़ युवाओं को internship अवसर प्रदान करेगी। प्रदान करने की परिकल्पना की गई है। internship को दो दिसंबर से शुरू होने वाला है। आप देखिए, बहुत जल्द, अभी आप लोगों का फॉर्म अक्टूबर में खत्म हो जाएगा पच्चीस तारीख तक, लेकिन दिसंबर में ही दो डेट आ गया इसका, इसका डेट आपको दे दिया है। पहले क्या होता था, कोई भी योजना आती थी तो उसका कोई डेट ही नहीं देता था कि कब से आपको काम मिलेगा, कब से नहीं मिलेगा, कब से सिखाया जाएगा, कुछ नहीं है। दो दिसंबर डेट दे दिया आपका, दो दिसंबर को क्लियर हो जाएगा आपका कि आपका नाम आया कि नहीं आया। शुरू हो गई। इस योजना के तहत 21 से 24 वर्ष की आयु के लोग आवेदन करने के पात्र हैं। ये इंपॉर्टेंट बात है। अगर आपकी आयु 21 साल है से 24 साल के बीच है तो आप ये आवेदन कर सकते हैं, चाहे आप लड़का हो चाहे आप लड़की हो, कोई भी हो, कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, आवेदन करने के पात्र, जिसे कॉरपोरेट मामलों में मंत्रालय द्वारा पोर्टल, पोर्टल का मतलब होता है website, P M internship dot M C A dot G O V dot in के माध्यम से कार्यान्वित किया जा रहा है। जो उम्मीदवार पात्रता, याद रखिएगा, पात्रता मापदंडों मानदंडों को पूरा करते हैं, उन्हें पहले पोर्टल पर ऑनलाइन की एक प्रोफाइल बनाकर आवेदन करना होगा। एक बार प्रोफाइल बन जाने के बाद उम्मीदवारों उम्मीदवारों को उसके लिए भागीदारी कंपनियों की ओर से संपर्क किया जाएगा। यानी आपका एक प्रोफाइल बन जाएगा कि आपका नाम क्या है, आपके पिताजी का नाम क्या है, आपने कहाँ तक पढ़ाई किया, आपका एडिशनल क्वालिफिकेशन क्या है, आपका क्या स्किल है, सब कुछ आपका वहाँ पे लिख दिया जाएगा। आप जिस कंपनी को लगेगा मुझे इस बंदे के पास जाना है, इस बंदे को उठाना है, तो वो आपको खुद कॉल करके उठा लेगी, ठीक है। इस योजना का एक प्रत्यक्ष लाभ अंतरण योजना है। इस योजना के तहत आप एक प्रशिक्षु यानी कि आपको ट्रेनिंग के रूप में बारह महीने के लिए पाँच हज़ार रुपया महीना मासिक वित्तीय सहायता आपको प्रदान किया जाएगा। यानी कि आपको पैसा भी मिलेगा वहाँ पे सीखने के लिए पाँच हज़ार रुपये महीना। आप जैसे कि वो क्यों दे देता है, कंपनियाँ सिखा रही है तो सरकार क्यों देगा? सरकार इसलिए देगा क्योंकि आपका वहाँ खाना पीना, रहना, घूमना फिरना, ये सब खर्चा आपको दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद छः हज़ार रुपया का एक मुफ्त अनुदान मिलेगा। लास्ट में जब आप काम सीख जाओगे तो फिर आपको छः हज़ार रुपया एक बार में दे दिया जाएगा। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, ठीक है, याद रखिएगा। फिर आप लोगों का एक बीमा करवाया जाएगा और प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के तहत प्रत्येक इंटर्न को बीमा कवर प्रदान किया जाएगा। अब आप लोग कहीं जाओगे, दूसरी जगह काम सीखोगे तो आपको फिर बीमा इंश्योरेंस भी किया जाएगा। तो जाइए आप लोग ऑनलाइन इसका अप्लाई कर दीजिए। आप लोग 25 अक्टूबर तक लास्ट डेट है, आप लोग इसका अप्लाई कीजिए और इसका जो फ़ायदा उठाइए। यहाँ पे कुछ और है, योजना के तीन तीन पात्रता मानदंड है। यहाँ पे देख लीजिए, आयु Internship के लिए आवेदन करने की अंतिम तिथि को 21 से 24 वर्ष के बीच आपकी आयु होना चाहिए। किसी फुल टाइम डिग्री या अन्य कोर्स की शिक्षा ले रहे हैं छात्र इसके लिए पात्र नहीं है। यानी अगर आप कोई डिग्री कोर्स कर रहे हो या फिर आप कहीं एडमिशन ले चुके हो, आपका डिग्री, तो आप इसमें मत आना, ठीक है। भारतीय नागरिक होना अनिवार्य है, आपका इंडियन होना है। Internship के समय पूर्णकालिक रोजगार नहीं होना चाहिए, आपका कोई भी रोजगार में आप नहीं होंगे, ठीक है ना। यहाँ पे दिया। अब देखिए कोई अगर यहाँ पे जो दूसरा पॉइंट, इसका कहने का मतलब ये अगर आपके पास डिग्री मतलब कि आप कोई कोर्स कर रहे हो, अब मान लो कि आप बीएड कर रहे हो, ठीक है, कोई बच्चा बीएड कर रहा है तो बीएड करते करते वो छोड़ के नहीं ना जा सकता है, आपको तो जाना होगा तो पढ़ाई छोड़ के जाना होगा, तो इसीलिए वो मना कर रहा है कि आप नहीं ले सकते हैं, ठीक है ना। तो बाकी जो बैठ जाते हैं, कई साल पढ़ाई करके बैठ गए हैं, तो वो फिर उनके लिए ये है, ठीक है। तो आप लोग जाइए आवेदन कीजिए ऑनलाइन, काफ़ी अच्छा ये आप लोगों के लिए आ, मतलब अवसर आया है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट अगले टॉपिक पे, अगर जो भी अपडेट आएगा इससे रिलेटेड तो फिर आप लोगों को दिया जाएगा।